आज की इस वीडियो में हम आपको sociology यानी कि समाजशास्त्र के फर्स्ट paper के कुछ कॉमन और कंपलसरी क्वेश्चन के बारे में बताने वाले हैं, जो कि परीक्षा में हमेशा रिपीट ही होते हैं। कुछ क्वेश्चन कॉमन होते हैं जो हमेशा रिपीट होते हैं, तो उन्हीं के बारे में बताने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, क्वेश्चन भी है, उसका आंसर भी है, कौन कौन से आएंगे वो भी बताएंगे, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। और ये जो वीडियो है वो b.a 5th semester के छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिनका सब्जेक्ट sociology यानी कि समाजशास्त्र है और वो फर्स्ट paper यानी प्रथम प्रश्न पत्र की परीक्षा देने जा रहे हैं, तो उनके लिए हेल्पफुल है। तो चलिए शुरू करते हैं, आते हैं कुछ कॉमन और कंपलसरी क्वेश्चन की ओर, जिनको आपको तैयार जरूर करना है। तो पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे, फ्रांसीसी समाज के आर्थिक पहलुओं को स्पष्ट कीजिए। यानी कि जो फ्रांसीसी समाज है या फ्रांस की जो क्रांति है, इससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए फ्रांस के समाज के आर्थिक जो पहलू होते हैं उनके बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि लुई चौदहवें के शासनकाल में, ठीक है, एक शासनकाल हुआ करता था, ठीक, मतलब एक शासन, अ, हुआ करता था जब लुई था, ठीक है, लुई एक, ठीक है, फ्रांसीसी सम्राट था, ठीक है, और उसने क्या किया था कि फ्रांस के जो राजाएं थे, ठीक है, उसमें कई लड़ाइयाँ लड़ी उसने, ठीक है, जिसमें काफ़ी धन व्यर्थ हुआ। मतलब कि जो फ्रांस का, आ, फ्रांस में लड़ाई हुई उसमें इतना ज़्यादा धन की हानि हुई। भाई लड़ाई होगी तो सिंपल सी बात है कि धन और देखिए जन धन और, ए, इंसान की हानि तो होगी अगर लड़ाई होगी तो, ठीक है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा धन व्यर्थ किया गया है। और अगला पॉइंट यहाँ पर मेन लिखना है कि 1775 ईस्वी में एक लुई, जो कि मैंने आपको बताया कि एक सम्राट राजा था, ठीक है, उसके मृत्यु के समय फ्रांस की जो आर्थिक स्थिति थी बहुत ही कमज़ोर हो चुकी थी, ठीक है। फ्रांस का जो एक सम्राट राजा था, ठीक है, जो कि लुई चौदहवें था, जब इसकी मृत-, मृत्यु हुई, डेथ हुई, तो जो फ्रांस की जो फाइनेंशियल कंडीशन थी रुपये पैसे वाली, वो बहुत ही एकदम लो, एकदम बेकार हो गई थी, कंडीशन एकदम बहुत ही कमज़ोर हो चुकी थी, ठीक है। उसके बाद लुई पंद्रहवें, ठीक है, अब भाई चौदहवें तो मर गया, लेकिन फिर आया पंद्रहवें, ठीक है, तो उसने स्थिति में सुधार लाने के बजाय महाजनों से लड़ ले लिया। भाई जब चौदहवें मर गया, ठीक है, तो कंडीशन तो खराब गई, अब अगला कोई सम्राट बनेगा, तो उसने किया क्या, उसने स्थिति जो गड़बड़ हो गई तो उसको सुधारने की जगह और जो बड़े-बड़े, ठीक है, महाजन लोग थे, ठीक है, जो, जो एक तरीके से पैसे दे सकते थे, ठीक है, उनसे लोन ले लिया, कर्जा ले लिया, ठीक है, ऋण ले लिया, ठीक है, काम चलाने लगा, ऋण लेकर काम चलाने लगा। फ्रांस उस समय कितने गहरे संकट से गुजर रहा था उसकी स्पष्ट व्याख्या लुई पंद्रहवें के कथन मेरे बाद प्रलय से स्पष्ट हो जाती है। इन्होंने एक, अ, वर्ड कहा है जिसका नाम है मेरे बाद प्रलय, ठीक है, उसी से स्पष्ट हो जाती है कि उसने कितना, मतलब कि जो एक तो स्थिति खराब थी उसने और भी खराब कर दी। और लुई सोलहवें एक कमजोर शासक था जिसे फ्रांस की दिवालिया सरकार विरासत में प्राप्त हुई थी, ठीक है। उसकी पत्नी महारानी मेरी अंतवांते अपनी शाही खर्च के साथ एक प्रसिद्ध इतिहास में प्रसिद्ध भी हो गई, ठीक है। तो इस प्रकार रहा फ्रांस के समाज की जो आर्थिक कंडीशन पहलू इस प्रकार थी, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक से परिभाषा लिखेंगे।
फ्रांस की जो आर्थिक स्थिति थी। बेशक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन तैयार जरूर करेंगे, ध्यान रखेंगे इसको, ठीक है। अगला भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन जो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले सब कॉमन क्वेश्चन जो कि फंसते ही फंसते हैं एग्जाम में हमेशा। औद्योगिक क्रांति के प्रमुख कारणों की संक्षिप्त व्याख्या जी, यानी कि एक क्रांति आई थी, ठीक, औद्योगिक की क्रांति। भैया उस क्रांति में बहुत सारे क्या हुए, बहुत सारे कारण हुए। मतलब कि जब भाई कोई चीज़ की जाती है तो उसके पास से, मतलब कि जैसे बोलते हैं ना कि कोई ना कोई कार्य के पीछे कोई कारण होता है, ठीक है। जैसे कि आप पढ़ाई कर रहे हैं, एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो किसके लिए कर रहे हैं, आपके एग्जाम लगे हुए हैं, आप उसमें अच्छे नंबर लाना चाह रहे हैं, ठीक है, इसलिए आप तैयारी कर रहे हैं। उसके लिए एक औद्योगिक क्रांति के कुछ कारण हैं, उनके बारे में आपको लिखना है। तो चलिए जानते हैं। औद्योगिक क्रांति मुख्यतः इंग्लैंड की औद्योगिक क्रांति के नाम से जाना जाता है। औद्योगिक जो क्रांति है ये इंग्लैंड की औद्योगिक क्रांति के नाम से प्रसिद्ध है या फिर जाना जाता है। अनेक जो विद्वान ने इंग्लैंड तथा फ्रांस की सामाजिक आर्थिक दशाओं का अध्ययन करके इंग्लैंड में होने वाली औद्योगिक क्रांति के कारणों को विस्तृत विवेचना की थी। मतलब कि जो फ्रांस की आर्थिक कंडीशन थी, ठीक है, और सामाजिक कंडीशन थी, और इंग्लैंड की सामाजिक आर्थिक कंडीशन थी, उसको ध्यान में रखते हुए उसके बारे में अध्ययन किया, जानकारी ली। उसके बाद इंग्लैंड में होने वाली औद्योगिक क्रांति के कुछ कारण जो हुए उनको विस्तृत से विवेचन किया गया, मतलब डिटेल से समझा गया, ठीक है। इन सभी कारणों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तथा वैज्ञानिक मुख्य भागों में विभक्त करके स्पष्ट किया जा सकता है, यानी कि सामाजिक और आर्थिक और राजनीतिक, ठीक है, इन भागों में वैज्ञानिक लोगों ने डिवाइड किया इनके कारणों को, ठीक है। तो चलिए जानते हैं। पहला सामाजिक कारण था। सामाजिक कारण में लिखेंगे आप सभी कि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति की अनुकूल परिस्थितियां, ठीक है, पंद्रहवीं एवं सोलहवीं शताब्दी में ही बन चुकी थी। सत्रहवीं शताब्दी में रॉयल सोसाइटी की स्थापना के साथ वैज्ञानिक चिंतन में वृद्धि हुई, ठीक है। सम्राट द्वारा बैंक ऑफ इंग्लैंड की स्थापना की गई। एक बैंक, जैसे कि बैंक ऑफ इंडिया अपने यहाँ है, स्टेट बैंक ऑफ, ठीक है, इंडी, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, ठीक है, और सेंट्रल बैंक, बहुत सारी बैंक है, ठीक है। तो उसी तरह बैंक ऑफ इंग्लैंड की स्थापना की गई इंग्लैंड में, ठीक है। इससे व्यापारिक गतिविधियां तेज हुई, यानी कि जो व्यापार बिजनेस है उसमें वृद्धि आई, ठीक है, थोड़ा तेज दिखने लगा, ठीक है। उसके बाद उत्पादन भी बढ़ने लगा, ठीक है, किस कोई फैक्ट्री या फिर कंपनी लगी उसमें उत्पादन बढ़ने लगा, तो भाई बाहर सप्लाई होने लगा, तो उससे पैसे की समस्या जो है दूर होने लगी धीरे धीरे करके, और उससे काफ़ी समाज के जो लोग थे उनको कार्य भी मिलने लगा, ठीक है। देश में श्रम विभाजन को प्रकृति में परिवर्तन होने लगा, तो धीरे धीरे कुल मिला के इसमें वृद्धि देखने को मिली। उसके बाद परंपरागत रूप में इंग्लैंड में संस्कृत भाषा तथा सामाजिक विशेषताओं में समानता, धार्मिक रूढ़िवादिता तथा धार्मिक मान्यताओं की न्यूनता आदि के कारण लोगों का ध्यान वैज्ञानिक खोज की ओर गया और विज्ञान औद्योगिक क्रांति इसी वैज्ञानिक चिंतन के कारण प्रारंभ हो सकी, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक सा लिखेंगे सामाजिक कारण, ठीक है, इंग्लैंड के औद्योगिक क्रांति का सामाजिक कारण इस प्रकार लिखेंगे और आर्थिक कारण के बारे में लिखेंगे, बेसिक सा परिचय लिखेंगे, ज़्यादा नहीं लिखेंगे, बस तीन से चार लाइन मुश्किल से बस, ओके।
आर्थिक कारण में आपको लिखना है कि परंपरागत रूप से इंग्लैंड की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार कृषि ही थी, लेकिन सत्रहवीं शताब्दी में वहाँ जब बैंक ऑफ इंग्लैंड की स्थापना हुई तो इसके द्वारा उद्योग एवं वैज्ञानिक खोजों के लिए व्यापक आर्थिक सहायता दी जाने लगी। यानी कि जो इंग्लैंड में अर्थव्यवस्था यानी कि रुपये पैसे या फिर जो देश की अर्थव्यवस्था होती है उसको मेंटेन रखने के लिए या फिर कह सकते हैं हर इंसान जो इंग्लैंड में रहता था उसका जो इनकम का सोर्स था, ठीक है, अर्थव्यवस्था जो चलती थी उसका जो मुख्य आधार था वो कृषि था, यानी कि कृषि से जो अनाज उगाए जाते थे वही था। लेकिन जब सत्रहवें शताब्दी में एक ऐसा समय आया जब बैंक ऑफ इंग्लैंड जो बैंक थी इसकी शुरुआत की गई, स्थापना की गई, तो इसके द्वारा क्या हुआ, कुछ उद्योगों में यानी कि बिजनेसों में बहुत सारे इंक्रीमेंट यानी कि उभर के देखने को मिले, ठीक है। उसके बाद वैज्ञानिक खोजों के लिए व्यापक आर्थिक फ़ायदा दी जाने लगी, मतलब कि वैज्ञानिक लोग अच्छे अच्छे से खोज कर सके, अच्छे अच्छे रिसर्च कर सकें, इसके लिए उन्हें आर्थिक यानी कि रुपये पैसे दिए जाने लगे, ठीक है। धीरे धीरे इंग्लैंड ने खनिजों, जल तथा ऊर्जा के नए नए स्रोत को खोजने में सफलता प्राप्त कर ली, यानी कि धीरे धीरे भाई ऊर्जा का साधन कौन है, पानी का साधन कौन, इस तरह के बहुत सारे स्रोत थे, उनको खोजने में सफल रहा। और जैसे जैसे उद्योग यानी कि जैसे जैसे जो बिजनेस है, ठीक है, बिजनेस के लिए आवश्यक कच्चे माल की आपूर्ति बढ़ती गई, वहाँ उद्योगों का विकास भी संभव हो गया। मतलब कि धीरे धीरे भाई इंक्रीमेंट कच्चा माल आने लगा तो उसको बेचे जाने लगा, यहाँ से वहाँ, फिर बीच में पैसा मिलने लगा, तो इसी तरह उसका विकास जो है धीरे धीरे हो पाए। इंग्लैंड के बारे में यह तथ्य महत्वपूर्ण है कि वहाँ के लोग बहुत अच्छे नाविक और व्यापारी रहे हैं। तो इस प्रकार आप बेसिक सा परिचय लिखेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन राजनीतिक कारण भी इसी तरह लिखेंगे, ठीक है। इसमें लिखेंगे कि अन्य देशों की तुलना में इंग्लैंड में सदैव राजनीतिक, ठीक है, अस्थायित्व अधिक रहा है। यहाँ राजनीतिक अस्थायित्व इंग्लैंड के उद्योग विकास का एक प्रमुख कारण सिद्ध हुआ है। तो इस प्रकार बेसिक सा परिचय लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न आएगा पक्का श्योर, वैज्ञानिक कारण भी तैयार कर लेंगे। अगला क्वेश्चन भी बहुत ही टॉप लेवल का, औद्योगिक क्रांति और ये फ्रांस की क्रांति, ये दोनों हमेशा फंसते ही फंसते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और फ्रांस की जो क्रांति हुई उसके क्या परिणाम निकले, क्या रिजल्ट निकले, उसके बारे में आपको बताना है। तो फ्रांस की क्रांति केवल हथियारों की लड़ाई नहीं थी, अपितु एक वैचारिक क्रांति थी, मतलब कि हथियार से लड़ाई ही नहीं हुई थी, उसमें क्या था, एक वैचारिक यानी विचार की क्रांति थी। इसने समानता यानी कि सभी लोग समान हैं, स्वतंत्रता सभी लोग फ्री हैं, ठीक है, तथा बंधुत्व के दर्शन को जन सामान्य का हिस्सा बना दिया गया, ओके। और फ्रांस के जो चिंतक और बुद्धिजीवियों ने इसे सामान्य जन तक पहुंचाने का कार्य किया। इस सिद्धांत ने पुरानी शासन व्यवस्था में जहां सामंती समाज को चुनौती दी गई, ठीक है, वहीं शोषण, उत्पीड़न और अत्याचार के विरुद्ध भी आवाज़ बुलंद की गई। मतलब कि किसी के साथ शोषण न हो, किसी के साथ अत्याचार न हो, किसी को समस्या न हो, किसी को परेशान न किया जाए, उसके लिए जो है वो आवाज़ बुलंद की गई कि हाँ भैया अगर कोई गलत हो रहा तो उसके लिए आवाज़ उठाई जाए और जो शासन है उसका वो सही निर्णय लेगा, गलत होगा तो उसको अपराधी ठहराया जाएगा और सही होगा तो उसको न्याय मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार वाली परिणाम ये रिजल्ट मिला, ठीक है। तो इस दृष्टि से संपूर्ण विश्व में इस क्रांति का अपना महत्व है, यानी कि पूरे दुनिया भर में ये जो क्रांति हुई थी फ्रांस का, इसका कुछ अलग ही अपना, कुछ अलग ही महत्व है। तभी तो ये आज आप इंडिया में रह के ये आपके BA 5th semester के सिलेबस में ये टॉपिक्स लेसन है, तभी तो आप पढ़ रहे हैं। अगर फेमस ना होता तो ये फ्रांस तक ही ना सीमित हो जाता है, फिर फ्रांस में भी ना होता, ठीक है। ये अन्य विदेशों में भी इसके बारे में चर्चा होती है। तो इसके कुछ प्रमुख परिणाम रहे, जैसे कि राजनीतिक परिणाम निकला, इससे भी बहुत ज़्यादा परिणाम रिजल्ट निकला, ठीक है। जब क्रांति हुई तो सामंतवाद की समाप्ति हुई इसी में, ठीक है, जो फ्रांस की क्रांति, इसमें सामाजिक आर्थिक परिणाम भी कुछ निकले जिनके बारे में आपको पढ़ लेना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है कुल मिला के क्वेश्चन, जितना हो सके आप तैयार कर लीजिएगा, आएगा तय है, श्योर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है कि आत्महत्या की परिभाषा दीजिए। ये आपके 5th semester के sociology में सिलेबस, मतलब कि सिलेबस जो है उसमें टॉपिक है, उससे जुड़ा क्वेश्चन है। तो आत्महत्या की परिभाषा अलग अलग लोगों के अनुसार अलग अलग है, लेकिन दुर्खीम ने आत्महत्या एक ग्रंथ लिखा है, ठीक है। किसने लिखा? दुर्खीम, जो कि एक प्रमुख विद्वान और प्रमुख समाजशास्त्री हैं, ठीक है। इन्होंने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम है आत्महत्या, जो कि रिलीज हुई, प्रकाशन हुआ अठारह सौ सत्तानबे ईस्वी में। इस ग्रंथ में दुर्खीम ने समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण तथा तथ्यात्मक प्रमाण प्रस्तुत करने का प्रयास किया है, फिर प्रयत्न किया है। आत्महत्या को परिभाषित करते हुए दुर्खीम ने कहा कि आत्महत्या शब्द मृत्यु की उन समस्त घटनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है जो स्वयं मरने की सकारात्मक या नकारात्मक क्रिया का प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष परिणाम होती है, जिसके भावी परिणाम मृत्यु को मृत्यु को वो जानता। मतलब कि आत्महत्या का मतलब ये हुआ कि स्वयं से अपने, मतलब कि अपना गला घोट लेना, मतलब कि अपने आप को खुद, ठीक है, गड्ढे में गिराना, एक तरीके से बोल सकते हैं, अपने आप की खुद से मृत्यु कर लेना, अपने आप को अपना जीवन स्वयं से खत्म खत्म कर लेना, ठीक है। तो आत्म स्वयं हत्या मतलब समाप्त कर देना, ठीक है, अपने आप को स्वयं से समाप्त कर देना ही आत्महत्या कहलाता है। और इंसान आत्महत्या करने से पहले वो जानता है कि इसका परिणाम क्या होगा अच्छे से। अगर मान लीजिए कि हम नदी से कूदने जा रहे हैं, ठीक है, नदी में कूदने जा रहे हैं, कोई पहाड़ है या फिर कोई पुल है, वहाँ से कूदने जा रहे हैं और वो बहुत ही दूरी पे है, या फिर पाँच छः दस मंजिल की बिल्डिंग बनी है और हम वहाँ से कूद रहे हैं, या फिर मान लीजिए कि हम फांसी लगा रहे हैं हम, ठीक है, पंखे में कहीं किसी भी माध्यम से, तो हमको पता है कि उसका परिणाम क्या होगा और हर इंसान जानता है क्या होगा अगर वो ये कदम उठा रहा है, उसे जानता है कि इससे मृत्यु ही होगी, परिणाम मृत्यु होगा, लेकिन तब भी वो करता है, ठीक है। तो इस प्रकार आत्महत्या के बारे में देखेंगे। आत्महत्या की बहुत सारी विशेषताएं हैं, आत्महत्या के बहुत सारे प्रकार हैं, बहुत लोग अलग-अलग प्रकार की आत्महत्या करते हैं। कुछ लोग मेंटली स्ट्रेस हो जाते हैं तो करते हैं, कुछ लोग फैमिली से प्रॉब्लम हो जाते हैं, ठीक है, कुछ, कुछ लोगों को, ठीक है, ठीक है, ब्लैकमेल किया जाता है, और कुछ लोग अपने पर्सनल कुछ रीजन फैमिली की वजह से हो जाते हैं, या फिर कोई एग्जाम में एजुकेशन से भी संबंधित कोई मान लीजिए एग्जाम में पास नहीं होते हैं तब भी ये कदम उठा लेते हैं, ठीक है। तो लड़ाई कहीं हो जाती है या फिर बहुत सारे टाइप की आत्महत्या होती है और सबकी परिभाषा अलग-अलग है और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, इसके बारे में आप अच्छे से भी लिख देंगे, मुझे पूरा भरोसा है। अब अगला क्वेश्चन इस प्रकार का भी आ सकता है कि भैया आत्महत्या के प्रकार बताइए। तो आत्महत्या के प्रकार भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसके बारे में भी आपको तैयार कर लेना, यहाँ पर पूरे प्रकार दिए गए हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ओके, संघर्ष सिद्धांत का आरंभ कब हुआ, ये भी कई बार आ चुका है, तो इसके बारे में भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। काम्ट के अनुसार प्रत्यक्षवाद की परिभाषा, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, इसको भी आपको ध्यान देना। प्रत्यक्षवाद, प्रत्यक्षवाद की परिभाषा तथा प्रत्यक्षवाद से, ठीक है, काम्ट यानी कि जो अगस्त काम्टे जी हैं, इनका क्या मतलब है उसके बारे में भी तैयार करना, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। प्रत्यक्षवाद के कौन कौन से अंग हैं, ये भी कई बार आ चुका है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। ओके, उसके बाद सामाजिक तथ्य को परिभाषित कीजिए, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक। फ्रांस की क्रांति के समय यूरोपियन दशा, ठीक है, तो फ्रांस की क्रांति से जुड़े पक्का दो प्रश्न देखने को मिलेंगे और दो प्रश्न का मतलब ये होगा कम से कम आपके 10 से 12 नंबर पक्के हो जाएँगे, ठीक है। फ्रांस की क्रांति के परिणाम, फ्रांस की क्रांति के कारण, फ्रांस की क्रांति के समय यूरोपियन की दफा, इस तरीके के विभिन्न प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे। औद्योगिक क्रांति कब हुई, औद्योगिक क्रांति के परिणाम रहे, औद्योगिक क्रांति के कारण बताइए, ऐसे प्रश्न बसेंगे। तो औद्योगिक जो क्रांति है वो आप लोगों को मैं बता दूँ कि 1760 ईस्वी के आसपास ब्रिटेन से प्रारंभ हुई थी औद्योगिक क्रांति। इससे पहले इंग्लैंड तथा अन्य यूरोपीय देशों के पश्चात अन्य महाद्वीपों में भी लोगों के सामाजिक और आर्थिक जीवन में जबरदस्त परिवर्तन आया, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, जब क्रांति हुई तो उसमें कहाँ से शुरू हुई, ब्रिटेन से शुरू हुई, कब हुई, 1760 में। इसमें सारे आपके कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, अति लघु उत्तर भी बन सकते हैं कि भैया औद्योगिक क्रांति कब हुई, तो आप सिंपल सा उत्तर लिखेंगे 1760 में हुई, कहाँ से हुई, ब्रिटेन से हुई। तो इस प्रकार परिभाषा लिखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। समाजशास्त्र के उदय के बारे में, भैया समाजशास्त्र पढ़ रहे हैं तो इसका उदय शुरुआत कैसे हुई, इसके बारे में आपको जानना जरूरी है। तो सिंपल सा उत्तर भी लिखा, आप लोग पढ़ लीजिएगा। हम आप लोगों के लिए प्रश्न तो इंक्लूड करते हैं, साथ साथ में उसका उत्तर भी इंक्लूड कर देते हैं ताकि आपको एग्जाम में ज़्यादा दिक्कत ना हो या फिर एग्जाम से पहले आपको तैयारी करने में समस्याएं ना आए, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। प्रश्न है कि भैया सामाजिक क्रिया से क्या तात्पर्य है, ये भी कई बार आ चुका है, इस पर भी आपको ध्यान देना है, यानी कि जो सामाजिक क्रिया होती है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि प्रकार्यवाद से जुड़ा अति लघु उत्तर में कभी कदार फंस फंस जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार इसमें मैं ये नहीं बोलूँगा कि सारे के सारे जो प्रश्न हैं वो इसी पीडीएफ से आएंगे या फिर इसी वीडियो से आएंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन जो कॉमन हैं जो कि आपको परीक्षा में पास करा सकते हैं, उन क्वेश्चनों को मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किया है जो कि आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल साबित होंगे। ये मैं वीडियो आप लोगों के लिए इस प्रकार है कि ये पासिंग मार्क आपको जरूर दिखा दिला देगी, यानी कि 30 से 35 या 40 नंबर तक के जो प्रश्न है इस वीडियो से आपकी परीक्षा में फंस जाएंगे। बाकी हमारी अन्य भी बहुत सारी वीडियो है महासंग्राम, आप उसे भी वॉच कर सकते हैं और इस पीडीएफ को हम Telegram व्हाट्सएप पे लिंक कर देंगे तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा।
तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। ये भी कार्ल मार्क्स, ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, तो इस पर भी आपको ध्यान ही देना है, ठीक है, ध्यान रखना है, कई बार आ चुका है भी क्वेश्चन। ओके, बस हम चाहते यही कि आप लोग सफल हों और कुछ ना कुछ जो तैयारी नहीं किए, बहुत सारे छात्र नहीं किए हैं, तो उनके लिए वीडियो बना देते हैं ताकि उनको भी हेल्प मिल जाए, या फिर बहुत सारे छात्र हैं जो तैयारी किए हैं, थोड़ी बहुत किए हैं, तो उनको भी हेल्प मिल जाए। तो इस प्रकार हम वीडियो बनाते हैं और आपको हेल्पफुल साबित होती हैं और आप लोग को मालूम भी है। और ये Telegram व्हाट्सएप पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है, डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा टेली व्हाट्सएप का। जय हिंद।